कि नमस्कार साथ कि आपका स्वाजत है आज क्यामारी दवा है साथ के लेडियम के बारे में क्या बाते बतलाई है सत्यों क्यों का मुख्य रूप से मांसिक लक्षनों पर बहुत अच्छा प्रभाव है और आप मोटा मोटी देखेंगे तो ज्यादा तर सिंटम्स वह के करते हैं कि चैनल को जल्दी से जल्दी सबस्क्राइब कर ले साथ में बिल आइकन जरूर करें और अपने सभी उन जानने वाले साथ के साथ जरूर कर दें जो भी हुमिपैथी या बीच में से किसी प्रकार से जूर हुआ है तो आते हैं अपने टॉपिक पर कैलेडियम है हमाराज का टॉपिक तो दॉक्टर केंट अपने मेटरिय मेडिक और लेक्षर में के बारे में कुछी इस पर प्रकार से बतलाते हैं कि केलेडियम एक अश्चरेजनक दवा है संभव है कि आप लोगों ने इसे पढ़ा होगा समझने की चेस्टा की होगी इस दवा का समझना जरा मुस्किल है क्योंकि परिच्छाओं से यह अच्छी तरह प्रकट हुआ है परिच्छाओं स्वयमी नहीं समझ सका कि वा कैसे वर्नन करे और लच्छनों को बताए वा नहीं जानता था कि अपनी अनुभूतियों को कैसे कहे क्योंकि वे ऐसी ही अधुत थी वा अपनी मांसिक दसा नहीं बता सका उस इके बाद कहते हैं कोई व्यक्ति दिन के समय हुई घटनाओं पर मन लगा कर सोचना चाहता है पर उसे इसका पूरा विश्वास नहीं है कि ये घटनाओं हुई थी या नहीं कोई व्यक्ति दिन के समय हुई दुर खटनाओं पर मन लगा कर सोचना चाहता है पर उसे इसका पूरा विश्वास नहीं है कि ये घटनाओं हुई थी या नहीं वह इन घटनाओं पर खूब सोचता है, फिर भी उसे विजवास नहीं होता कि ये घटी थी या नहीं, जब तक वह स्वैम जाकर उस पदार्थ पर हात नहीं रखता, जिसके विशाय में वो सोच रहा था, स्वैम देख और संबंध अस्थापित कर अपने सामने प्रमानित करन तब वह चला जाता है, और फिर वह अनिश्चित हो जाता है, कि यह ऐसा था या नहीं, यह इन बातों के संबंध में है, जो वास्तव में हुई हैं, बहुत भुलक कर, वह याद नहीं रख सकता प्रवित्ती, मतलब कि उसका नेचर इस तरीका को याद रखी नहीं सकता, इस पर उसे जो काम करना चाहिए था, उस पर विचार किया करता है, वेकेवल उसके मन से निकल गए हैं, वह उन्हें भूल गया है, इसलिए कित्रे ही अस्थानों में मन जीर्न हो जाता है, एक भुलक कर वाली अवस्था, या नई अवस्था में व्योहोसी के साथ भी आ सकती है मस्तिस्क में बहुत कुछ रट संचय रहता है, कुछ न कुछ उतेजना, पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने योग्य है, मन की अवसन्यता, मन की दुरबलता, दुरबलपना, बुद्धी लगाने वाले काम कर ही नहीं सकता, या असंभव है, वह सोच नहीं सकता, जितना ही ज्यादा वहा किसी विशेवर को सूचता है उतना ही ठकता जाता है और वह चीज उतनी ही उसे दूर दिखाई देती है जितना ही किसी विशेवर मन लगाने की वह चेस्टा करता है उतना ही कम उस विशेवर पर उसका मनाव सयोग होता है इसलिए यह कोई आसरे की बात नहीं है इस्वेम परिच्छा की इन विचारों को वाकिन परिनत न कर सके जिसमें परिच्छा का पुरा-पुरा विवरन हमें प्राप्त हो इन बातों को पढ़कर दवा का व्यवहार कर और इसका अध्यान कर हम लोग आभास निकाल सके हैं बहुत विचार सील, भूल जाने वाला पहली अवस्था में प्रलाप, न की उत्तेजना, अचेतना तथा मन की जरता रहती है जिस तरह ज़रवस्था जारी रहती है उसी तरह मानसिक दसा भी हम्हें प्रात्व होती है यह दवा अविराम ज़ौर में लावदायक है किसी मांसिक दसा का अध्यान करते समय एक जरूरी बात यह है कि गुल्म वायू यहां के साथ यह बहुत खास बात है जो समझा रहे हैं और ऐसे भी बहुत लोगों ने मुझे से पहले कहा है कि आपके इरिटाइल डिस्फंशन के कंडिशन में केलेडियम एक बहुत अच्छी लिए इस तरह केसे में बहुत फायदेमन्द साबीत होती है इस्टीरिया के बारे में बटला रहे हैं कि जो अरके कि यह अस्तरों के प्रालाप में या उनमाद में इस दवा का व्यवार हो सकता है या नहीं और इसको समझने के लिए हमें परिच्छक के उस अंस पर जाना पड़ता है जो हमें दवा की गती बताता है यदि हम बेला डोना और ब्रॉनिया के प्रलाप को समझना और किसी रोगी में यह देखना चाहें कि कौन सा उपयोगी होगा तो उस दवा के ज़र भाव पर हमें पलटना और यह देखना पड़ता है कि इसकी प्रकृती क्या है उसकी चाल ही हमें बहुत कुछ बता देती है कि किस धंका यह प्रलाप है यदि हम इस प्रलाप से नहीं समझ पाते हैं इस तरह हम देखेंगे कि बेलाडोना में अविराम जोर नहीं है और जैसा दवा की प्रकृती में रहना चाहिए वैसा ही रोग की प्रकृती में भी होना चाहिए उन बहुत सी बातों के पीछे परना जो हमारी पुस्तकों में लिखा है काइफाइड के नए प्रलाप में बेलाडोना का प्रयोग करना चाहिए व्रिथा है पर ब्राउनिया में ठीक ऐसी ही अवस्था है इसलिए हम देखेंगे कि ब्राउनिया उन गोगों में उप्योगी होगा जो सद्रिस लच्छन उत्पन करते हैं क्योंकि रोग की चाल ब्राउनिया की चाल के समान है उसमें ओविराम जोर है बेलाडोना में सुल्प विराम और सौ विराम जोर है पर अविराम जवर रहता है, हम देखेंगे कि इस जवर के साथ बेहोसी और तंद्रा है, प्रलाप, धीरे धीरे बुदबुदाना, मांसी का वसन्नता, यह दवा धीमे धीमे बुदबुदाने, प्रलाप, छै हुए टाइफाइड जवर में, जो रोग धीमी गती से बढ़ र है, वत्तिवर प्रलाप नहीं है, पर बुदबुदाहट वाला, एक अर्ध चेतना का निम्न रूप, बहुत कर विहोसी एसीरफोस की तरह, जर बुद्धित्व, एक विभ्रम साली मन रहता है, आधी में लाफदायक है, अत्यधीक काम चरितार्थ, या तंबाकू के जहर के कारण, जो सारीरिक और मानसी कब सन्न हो पड़ते हैं, उन मनुस्यों में भूल जाने की बीमारी, कुछ पुराने व्यभीचारी, जो अब संगम में आसमर्थ हो गए हैं, उनके लिए या उपियोगी है, यानि कि जो अब इंटर्पोस करने के लाइक नहीं रहा गए हैं, औ आमुक विचार पर ऐसे वेक्ति गली के नुकर पर खरे हो जाते हैं, और इधर उदर जाती हुई लड़कियों को देखा करते हैं, और उनका विरे टपका करता है, या अवस्था पिक्री के सीड और सेलेनियम में भी दिखाई देती हैं, आप उन रोगियों को तभी मिलता है, बचाने के योगी भी नहीं है, और दवा उन पर क्रिया न करेगी, आरोग्यों होने के लिए रोगी को अवस्थे ही दवा की साहता देने के लिए अपनी इच्छा सक्ति लगानी परेगी, उसकात करते हैं, बहुत अधिक सनाइविक, अपनी छाया से भी डरता है, मनें अब मांसिक इस्थिती की बात हो रही है, कामुत भावों के साथ रात भर जागता रहता है, वही सोचता है, खासकर सोने के पहले भविस के विशय में भयातूर, मतलब बहुत ज़्यादा फ्यूचर को ले करके बहुत ज़्यादा डर रहता है, बिमारी चारों और नर पर भी बिमारी लग जाने कब है, यह विप्री तवस्था के साथ पर्याय करम से होता है, समय समय पर वह खत्रे को समझने में एकदम और समर्थ रहता है, बिना विचारे किसी भी खत्रे में वह पूद सकता है, बेवकूफी भरा साहस, हम मांसिक लच्छनों को इस तरह एकत पर भी सकती रहते हैं, यानि कि लोको मोटर अटैक्स या गती सकती रहते से संबंध नहीं है, जिससे उसमें भी इसका उप्योग हो, जूलता है, लेट जाने और आख बंद करने पर सिर में चकर की अनुभूती, मानो वह जूलती हुई कूरसी पर है, अमासे गभर में सूल गरने की तरह दर्द के साथ सवेरे के वक्त मिचली और सिर में चकर, वह अपनी आख खोल कर पूछता है मैं कहां हूँ, मेरे चारो तरफ रहकर तुम लोग क्या चाहते हो, मूल गरंथ में लंबे चौरे खायाल में लक्षन दिये हैं, परंतु मानसिक लक्षन जानना बहु नहीं सकता, बरी जल्दी में काम करता है स्नाइवी की उतेजना, उसके लाद एग्रावेशन और एमेलियूरेशन में बता रहे हैं, साधार अंतर गर्मी से और गर्म कमरे में रोग वृद्धी होती है और ठंडी खुली हवा से रोग लच्छन घटते हैं, इतने पर भी वह जित्र बाते इस दवा में भड़ी है, जिसे इसका संबंध स्नाइविक दुरबलता और गुल्म वायू ग्रस्त रोगियों से अस्थापित होता है, दकारे आना, इरक्टेशन, चर्म सपर्स और सहिस्नू रहता है, इसकिन बिल्कुल भी तच्छ अधम सेंसिटीव रहता है सुरसुरी और कीरा रहने की तरह स्किन पर एक फिलिंग महसूस होता है उसे, इसमें मकरे के जाल की अनुभूती भी है, जब उसे पसीना आता है तो मक्हिया उसकी और पलट परती है, पसीने की मीठी गंद मक्हियों को आकर्सित करती है उसके आज तंबाकू का हित पिंड तंबाकू के स्नाइविक लक्षन केलेडियम सद्रिस है तथा केलेडियम सब तरह की स्नाइविक अवस्थाओं तंबाकू और सिगरेट पीने के प्रभाव के लिए उपयोगी है इसने बहुत बार रोगियों का सिगार एकदम छुरा दिया है तथा उनकी जो भेंकर लालसा रहती है जिससे यह अभ्यास त्याग नहीं सकते यानिकि आदत नहीं छुर सकते उनको छुरा दिया है धुम्रपान वालों का सिरदर्द और मांसिक दवाएं खुजली बहुत ज्यादा होती है खासकर जनेंद्रिया में यह योनी में खुजली वाला उन स्नाइविक इस्त्रियों के लिए लावदायक है जो इस खुजली की वज़ा से रात रात बर जागा करती है ततर साथ ही और स्वभावी को तेजना भी रहती है यानिकि वजाइन स्टिकी लस्दार भुटे के आटे की तरह जैसा टाइफाइड जोर में होता है मलली में छूने से काटने की तरह दर्द होता है उसके मूत्र संबंधी बहुत से लक्षन है पेसाब बदवुदार सरा और थोरा होता है चलने के बाद पकासे में धमक खालीपन का भाव पकास कामेक्षा नपुन सकता सबेरे अर्द निद्री तवस्था में लिंग में उतेजना होती है पर भरपूर जागते ही चली जाती है जब कामवासना खुब जागरित होता है तो सकती नहीं रहती बिना इक्षा के आप से आप लिंगों तेजना करापन और आलिंगन के समय वीर कभी इस दवा का परिनाम ना पून सकता होती है कलेडियम ने थूजा की तरह बहुत बार आरोग किया है मुस्क पर खुजलाने वाले उद्भेर यानि यह कहने कारते कि सुजा के तरह का मवाद चाइट का जो घाओ होता है यानि गणोरियाट जैसा तो उसको कैलेडियम जो पर खुजलाने वाले इरपसंस निकलना तो उसके लिए भी कलेडियम का इस्तेमाल करेंगे उसके बाद इस्तरी जनेंद्रियों का सबसे जवरदस्त लक्षन है भगोस्ट की खुजली उसे बाद्य होकर खुजलाना पड़ता है और यह कस्ट उसे सारीरिक और मांसिक कीसिंट्रों का सिंट्रेशन है पुछ विच्त्र्लचन रेंगणे की तरह मालूम न एक कारण में जागता रहता है खुजली खासकर जनेंद्रियों की खुजली के कारण अनित्रा यानि की स्लिपलेसनेस नींद में इस तरह कराहता और गोगियाता है मानों परोसियों को जगा देगा बेचैन नींद उत्तेजित पस्ट सपने मतलब सपना जो देखता है लगता है वास्ता विक्ता से जुरा हुआ सपना दिखता है उसे जिने वह अच्छी लगी हो वीडियो पसंद आयो साथ हो वीडियो को लाइक करें जिसे कि हमें सपोर्ट मिले साथ में कुछ भी कमेंट कर सकते हैं आप पूछने बतलाने जैसा कुछ लगे तो ताकि मैं आपसे बात कर सकूँ आपको जवाब दे सकूँ उसी के साथ अगर आपके सामाइक हो चैनल को जदा जया जादा लोग सबसक्राइब करें यह ऐसी दानकारी है जो सबकू फायदा ही पौँचाती है इससे के साथ वीडियो को करें के साह संथ हो समाथ मिलते हैं कंगी तक के लिए धन्यवाद